पुराडी ट्रांसपूर्ट अथॉरिडी में हम लोग आए हैं, यहां ओटु वालों के और इस ब्वाज़र काम होते हैं यहां पर दोगों से बात की तो दोगे की शिकायथ है कि अगर दलाल के जरीया आते हैं तो काम महीनें करी लटकते रहते हैं इसमें दो चीज़े करने की दुरूरत है, एक तो जो जो करमचारी, बेहिमानी में शामिल है, उनके खिराफ सकत करवाई की जाएगी, और दूसरा जितने भी systemic changes है, इतने लंबी लंबी लाइन है यहां लगने की जुरूरत हैं, बहुत सार जैसे fitness है, fitness हम दीसेंट्रलाइज क के लिए आने की, तो इस तरह की बहुत सारी चीज़े हैं, मैंने अभी इन लोगों को यह बोला है, जिस-जिस काम के लिए यहां पर लोग आते हैं, उस सारे कामों के लिस्ट लें और उसके बाद इसको complete लिए सब्सक्राइज आपके साथ हैं यहां पर, क्या किसी पर साथ ह काम नहीं होने देते हैं, दलालों के लिए यहां पर काम आपके साथ हैं, जनता से तो मिल सकते हैं, जनता तो थी, जनता से मिलें, जनता को कोई नहीं अटा सकता हैं करना दिल्ली की स्कीम लागू करना चाहते हैं, उसमें को इचेंज नहीं कर रहे हैं, क्यों उसको बार-बार बार बड़ रहे हैं, तो हम इसे यह कहा है, उसलिए मंतरी के पास वाइल है, वो मान जाया हैं, रद्धरवात अब आप दो मंतरे में धरना करता हैं, अधिकारी करना चाहिए कि आज चाहिए कि आज है कल तक स्थाइब ने इस पर शायदे है, सर एक पंजाब ओपोजिशन लिए इसे इसे तरफ से एक कश्मीर पे आज जो हुआ है, उस पे संजे भाई और आस्टोश भाई अज़ए रखे पर रखेंगे, सर एक टवंटी टविए चार सालों में उस स्वर्ग को नर्क बनाने के बाद भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने और नरेंद्र मोदी जी ने उस स्वर्ग को नर्क बनाने के लिए कश्मीर को बदतर हालात में छोड़ दिया और जो बातें वो कह रहे हैं, उसको सुनकर हसी आती है, यही भारती जन्ता पार्टी की सरकार थी और नरेंद्र मोदी जी थे और इनके लोग थे जो चिला चिला के कहते थे कि नोड़ बंदी से आतंकवाद देश में खतम हो जाएगा मुझे याद है उस समय तमाम बुद्धी जीवियों के लेख भी आए कि कौन से हैं वो लोग जो नोड़ बंदी का विरोत कर रहे हैं, यह तो आतंकवाद खतम करने के लिए लाई गई है कैसलेस एकॉनमी के लिए लाई गई है, नकसलवाद खतम करने के लिए लाई गई है आज कह रहे हैं कस्मीर में आतंकवाद बढ़ गया ये समझने में आपको चार साल लग गया कि कश्मीर में आतंकवाद पढ़ रहा है कश्मीर के आंत्रिक हालात ठीक नहीं है कश्मीर से लगी हुई पाकिस्तान की सीमा सुरक्षित नहीं है सीमा पर उलंगन की घटना है आजादी के बाद से लेकर सबसे ज़्यादा अगर हुई है तो एंडिय सरकार में हुई है मोदी जी के सरकार में हुई है तो आज जिस तरीके से बहाना लेकर यह समर्थन वाफसी की नोटनकी भाजपा के द्वारा की गई है दरसल कश्मीर को नरग बना कर उसके हालात पर छोड़ने की कारवाही मोदी जी की की सरकार ने की है कश्मीर को बरबादी की हालात में छोड़ने की कारवाई मोदी जी की सरकार ने की है पिछले चार सालों में कश्मीर समस्या को लगातार बढ़ाया गया लगातार उस समस्या को और बड़ा बनाया गया कम करने का काम नहीं किया गया करता है जो सफाल के रहे है तो जो घाना यहां नहां से लिए को तरो गना देशी नहें